उनको चुप ही रहने का गुरू ने किया इशारा किरपाचार ने कहा सुनो हे वीर युवक अंजान भारत वंस अवतंस पांडू की अरजुन है संतान छत्री है रहे राजपूत्र है वो ही नहीं लड़ेगा वो ही नहीं लड़ेगा जिस तिस में हाता पाई में किस कूद पड़ेगा अरजुन से लड़ेगा अरजुन से लड़ना हो तो मत गाहो सबाक में मौन नाम धाम कुछ कहो बताओ कि तुम जाती के हो कौन नाम धाम कुछ कहो बताओ कि तुम जाती को हो कौन जाती हायरी जाती कर्ण का हरदेश छोब से डोला कुपत सूर की ओर देकर वीद क्रोथ में बोला जाती जाती रटते जिसको पूझी केवल पाखन मैं क्या जानू जाती जाती है वो मेरे भुजदंद उपर सिर पर कनक छत्र बीतर काले के काले शर्माते हैं नहीं जगत में जाती पूछने वाले सूथ पुत्र हूँ में लेकिन थे पिता पार्थ के कौन सास हो तो कहो ग्यालन से जाओ मत मौन अरे पढ़ने नहीं आ रहा इसलिए के ये किताब आजी खरी दिये है अद्देश मोदे अद्देश मोदे अद्देश मोदे ये ये अद्देश मोदे कहने पढ़ना नहीं आता है चलिए इन्हों ने आभी ते छे साल में थ्री इंटू सिक्स्ट्री सुपरिटिकल थर्मल प्लान नहीं कहा लगता मुझे दुबारा पढ़ना पढ़ेगा अब आखरी जो अद्देश मोदे अद्देश मोदे मस्तकूचा किये जाद का नाम लिये चलते हो पर अधर्मन सोशन के बलके सुख के पलते हो अधम जातियों से थर-थर कापते तुम्हारे प्राण चल से मांग लिया करते हो अंगुठों का दान वो उपर वाली तो इसलिए पढ़ दी क्योंकि नेता सदन ने पीशे पढ़ा था आपने बात में पढ़ा था सुलमे में क्या है और पंद्द्रे में में क्या था ये ये लड़ाई कोई आज की नहीं है ये लड़ाई पांच गास साल कुरानी है और अद्द्द्द्ध मौदे ये कह रहे हैं कि मैं पढ़ नहीं पाया मैं कहता हूँ सौने के पत्रे पे भी आप लिख करके दे दोगे तो मैं वो सुईकान्ट करने बाला नहीं हूँ और मैंने ये रामचत मानस के बारे में नहीं पूछा था मैंने कहा नेता सदन ये बताएं शूद्र क्या है और यही शूद्र अगर ढालना वने आपके तो आप सत्ता में कभी नहीं आ सकते ये पढ़ने की बात कर रहे हैं आप इतिहास के पन्ने उठा हो आप क्या आप क्या घर आप घर में गए होगे तो गंगा जल से धोया होगा आपको ये कहा का सिर्दांत है? एक बार दुनिया के एक हिस्से में 400 साल पहले एक साइन्टिस्ट, ऐस्टोनोमिस्ट इसमें तो नहीं पढ़ना पढ़ रहा है न मुझे साइन्टिस्ट ऐस्टोनमिस्ट कहने में गैलिल्यू उसने ये फ्रूब किया कि सूरि Wars का चकर धर्टी लगाती है कि चर्ष कोई सुइकार नहीं था क्योंकि चर्ष नहीं ये कहा था कि धर्टी का चकर सूरि लगाता है और उसे सजा मिली सजा उसकी जान चली गई लेकिन वही देश तरक्षी करा कर समाझ 400 साल बाद गल्ती सुिकार किया कि उसमें गली लोगों गलस हजा दी चर्च ने क्या अद्धेश मौदे नेता सदन ये बताएंगे कि शुद्र गल्त है कोई जान से पैदन नहीं हो सकता और किसी कि अभी आप गंगाजल से नहीं धुरवा सकते हो बताओ आप सुत्र हो के नहीं हो अरे आप कहा खड़े होगे आपके बारी आएगे तो